iQOO neo 6 ये स्मार्टफोन ऑलरेडी चाइना में लॉन्च हो चुका है अप्रैल या फिर मई मंथ में, और अभी 31st May को इंडिया में लॉन्च होने वाला है। अब देखो ऐसा लीक्स है कि ये स्मार्टफोन तीस हजार के नीचे इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो अगर ऐसा होता है ना कि तीस हजार के नीचे ये इंडिया में लॉन्च होता है, तो जो इस फोन के स्पेक है उसको देखते हुए ये smartphone one of the best smartphone बन जाएगा तीस हजार के नीचे। तो ऐसा क्या है स्मार्टफोन में, इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के डिस्प्ले की। तो यहाँ पर आपको 6.62 इंचेस का एफ एच डी प्लस एक ई फोर AMOLED Display मिलेगा। अब ई फोर, ई फाइव ये सैमसंग के डिस्प्ले और सैमसंग के डिस्प्ले की क्वालिटी आपको पता है। और यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी मिलेगा। साथ में यहाँ पर आपको 1000 हर्ट्ज का इंस्टेंट टच सैम्पलिंग रेट भी मिलता है, लेकिन वो गेमर्स के लिए ज्यादा हेल्पफुल है, हमारे लिए नहीं है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस फोन का डिस्प्ले तो काफी बढ़िया लग रहा है। और इस फोन की मेन हाईलाइट की बात करें तो वो है इस फोन का प्रोसेसर। यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का 870 प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि स्नैपड्रैगन की तरफ से एक फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर है। इसका अंततः स्कोर साढ़े सात लाख से ज्यादा आता है। तो गेमिंग में ये फोन आपको कहीं पर निराश नहीं करता, 90 एफपीएस हो या फिर हाई ग्राफिक में गेमिंग हो, आप आराम से कर सकते हो। और अगर आप गेमिंग नहीं करते, आप बस नॉर्मल यूजर हो, तो वहां पर भी आपको ये फोन डिसअपॉइंट नहीं करता। और यहाँ पर आपको Android 12 out of the box मिल जाता है। अब देखो जो चाइनीज वेरिएंट है ना, वो इससे थोड़ा बेटर है, क्योंकि उसमें आपको स्नैपड्रैगन का एट जेन वन प्रोसेसर मिलता है। तो इंडिया में 870 और वहां पर एट जेन वन।
ये भेदभाव क्यों?
तो मुझे इस भेदभाव के पीछे का रीजन प्राइस लगती है, क्योंकि इंडिया में वो कम प्राइस में लॉन्च करना चाहते हैं, तो उन्होंने इसको लात मार दिया होगा और स्नैपड्रैगन 870 को उसकी जगह ले लिया होगा। फिर कैमरा पार्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलने वाला sixty four plus eight plus two, जिसमें ओ I S भी होने वाला है। अब चलो इस फोन में ओ I S मिल रहा है तो ये काफी अच्छी बात है, लेकिन इसका कैमरा परफेक्ट हम तभी कह सकते हैं जब इसका एक्चुअल में एक टेस्ट होगा। तो यहाँ पर दो चीजें सबसे ज्यादा मैटर करती है। सबसे पहले इसमें कौन सा सेंसर होने वाला है, दूसरा इसका आउटपुट कैसा होगा। अगर इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस बेटर निकल कर आता है तो ओवरऑल इस फोन का बैलेंस काफी बढ़िया बन जाएगा। फिर दोस्तों इसके बैटरी की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 4700 एमएएच की बैटरी मिलने वाली है और चार्जर आपको 80 वॉट का मिलने वाला है। अब देखो यहाँ पर आपको ये फोन एक दिन से ऊपर आराम से बैकअप तो निकाल कर दे देगा, लेकिन साथ में जो 80 वॉट का चार्जर है ना, वो आपको आउटस्टैंडिंग चार्जिंग स्पीड भी देगा। कंपनी क्लेम करती है कि 12 मिनट में ये फोन 50% चार्ज हो जाएगा, मतलब आधे घंटे से भी कम टाइम में ये फोन फुल चार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पर बैकअप और चार्जिंग से भी हमें कोई शिकायत है नहीं। और इसमें हमें UFS 3.1 की फास्ट स्टोरेज, LPDDR5 RAM भी देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर आपको एक फ्लैगशिप लेवल की चीज भी इस फोन में देखने को मिलती है, जो कि है कूलिंग सिस्टम। यहाँ पर आपको कैस्केड कूलिंग सिस्टम मिलती है। तो ये कैस्केड कूलिंग सिस्टम क्या है, तो देखो यहाँ पर दो तरह के रेफ्रिजरेंट होते हैं इस कूलिंग सिस्टम में, जो कि फ्रीजिंग का काम करते हैं, जो कि हीट वेव्स होते हैं उनको फ्रीज करने का काम करते हैं। तो ये जो दो रेफ्रिजरेंट्स होते हैं इनका बॉइलिंग पॉइंट अलग होता है, साथ में ये अलग अलग कूलिंग साइकिल में काम करते हैं, तो आपका फोन काफी तेजी से ठंडा हो जाता है। तो इसका फायदा ज्यादातर गेमर्स को होने वाला है, क्योंकि गेम खेलने के बाद फोन काफी ज्यादा गर्म हो जाता है, तो फटाफट ठंडा भी हो जाएगा। और गेमिंग की बात हो रही है तो जैसे कि मैंने अपने पुराने वीडियोस में भी कहा था कि आईकू गेमर्स को बहुत ज्यादा टारगेट करता है, तो गेमिंग से रिलेटेड इस फोन में भी आपको फीचर्स काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं, जैसे कि फोर डी गेम, वाइब्रेशन और भी कई सारे फीचर्स। तो ओवरऑल इस फोन के लुक की बात करें तो लुक भी इस फोन का काफी अच्छा है, स्पेक भी काफी बढ़िया लग रहे हैं। और जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि ये फोन तीस हजार के नीचे आ सकता है, ऐसे लीक्स निकल कर आ रहे, मतलब मैं नहीं कह रहा हूं, ये लीक्स कह रहे हैं, वरना बाद में गालियां मत दे देना। तो बेस वेरिएंट में आपको eight G B plus one twenty eight G B मिलेगा, जिसकी प्राइस अगर सच में तीस हजार के नीचे होती है ना तो ये one of the best smartphone तो बन जाएगा, इसको कोई नहीं रोक सकता। बस यहाँ पर एक चीज बच जाती है, वो है कैमरा। इसके कैमरा का टेस्ट हो जाए, कैमरा अच्छा निकल जाए इसका, तो ओवरऑल इस फोन का बैलेंस काफी बढ़िया हो जाएगा। तो मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा ये फोन आप डेफिनेटली तीस हजार के नीचे खरीद सकते हो। बाकी आप नीचे अपने थॉट्स बताओ कि ये स्मार्टफोन आपको कैसा लग रहा है, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।